दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग gk यानी सामान्य ज्ञान, इससे रिलेटेड जो है इम्पोर्टेंट फोर्टी प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, अशोक के समकालीन तुरमय कहाँ का राजा था? तो देखिए तुरमय जो था ये मिस्र का राजा था, मिस्र ऑप्शन ए हो जाएगा। इसके अलावा सम्राट अशोक से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं वो यहाँ पर लिखे हैं। देखिए पहला दिया गया है, अशोक मगध की गद्दी पर कब बैठा? तो देखिए अशोक जो था, सम्राट अशोक, ये मगध की गद्दी पर दो सौ उनहत्तर ईस्वी में बैठा। ठीक है, याद रखना है दो सौ उनहत्तर ईस्वी में। अशोक की माता का नाम क्या था? तो देखिए अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी, याद रखना है, अशोक की माता का नाम सुभद्रांगी था। अशोक अवंती का राज्यपाल कब बना था, मतलब कब था? तो अवंती का जो राज्यपाल था, तो अशोक राजगद्दी पर बैठने के समय अवंती का राज्यपाल था। मास्की और गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम क्या मिलता है? मास्की और गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम अशोक ही मिलता है, याद रखना है। पुराणों में अशोक का नाम क्या था? पुराणों में अशोक का नाम अशोक वर्धन था। क्या था? अशोक वर्धन, याद रखना है। अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया? तो देखिए अशोक ने कलिंग पर आक्रमण दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, ठीक है, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में किया। अशोक को बौद्ध दरहम की शिक्षा किसने दी? अशोक को बौद्ध दरहम की शिक्षा किसने दी थी? तो बौद्ध भिक्षु ने, बौद्ध भिक्षु ने बौद्ध दरहम की शिक्षा दी। ठीक है, अशोक को उपगुप्त नाम, उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु ने, ठीक है, बौद्ध दरहम की शिक्षा दी। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने आजीवकों, अशोक ने आजीवकों के रहने हेतु कहाँ की पहाड़ियों में गुफा बनाया? तो ये बराबर की पहाड़ियों में गुफा बनाया। ठीक है, अशोक ने आजीवकों, आजीवकों को रहने के लिए जो है बराबर, बराबर की पहाड़ियों में जो है गुफा बनाया था। ठीक है, अशोक ने बराबर की पहाड़ी पर कितने गुफा बनाया तथा गुफा का नाम क्या क्या था, तो ये बताना है इसमें। तो देखिए अशोक ने चार गुफा बनाया था, ठीक है, और उसके नाम थे कर्ज, चौपार, सुदामा और विश्व झोपड़ी। ठीक है, एक बार और रिपीट करता हूँ, कर्ज, चौपार, सुदामा और विश्व झोपड़ी जो था, इन चार गुफाओं का नाम था। अगला क्वेश्चन है, अशोक के पौत्र दशरथ ने आजीवकों को कौन सी गुफा प्रदान की? तो नागार्जुन की गुफा प्रदान की थी, नागार्जुन की गुफा प्रदान की। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसे श्रीलंका भेजा? तो अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को जो है श्रीलंका भेजा था बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए। अशोक ने कितने स्तूप का निर्माण करवाया? तो देखिए अशोक ने चौरासी हजार स्तूपों का जो है निर्माण कराया था। अशोक के शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम किसने किया? तो अशोक के शिलालेख का प्रचलन जो है सर्वप्रथम अशोक ने किया। सॉरी, भारत में शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम किसने किया? अशोक ने किया। अशोक के शिलालेख में कौन सी लिपि का प्रयोग हुआ है? तो देखिए अशोक के अशोक के अभिलेख में जो है ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और अरमाइक लिपि का जो है प्रयोग हुआ है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेख में ग्रीक और अरमाई लिपि कहाँ मिले हैं? तो अशोक के शिलालेख में ग्रीक और अरमाइक जो लिपि है, अरमाइकल, ये अफगानिस्तान में मिले हैं। ठीक है, खरोष्टी लिपि कहाँ पर मिले हैं? खरोष्टी लिपि जो है उत्तर पश्चिम पाकिस्तान में मिले हैं, उत्तर पश्चिम पाकिस्तान। ब्राह्मी लिपि कहाँ पर मिले हैं? तो देखिए ब्राह्मी लिपि भारत में मिले हैं। खरोष्टी लिपि कैसे लिखी जाती है? खरोष्टी लिपि जो है दाईं से बाईं ओर, मतलब दाईं से बाईं लिखी जाती है। ठीक है, तो ये था सम्राट अशोक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार बार रिपीट हो चुके हैं पिछले एग्जामों में, तो याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अजंता की गुफा किसके द्वारा निर्मित कराया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी रिपीट हुआ क्वेश्चन है। तो अजंता की गुफा जो है गुप्त शासकों द्वारा, गुप्त शासक जो थे उनके द्वारा जो है ये निर्मित कराया गया है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा साम्राज्य सबसे लंबे समय तक चला? तो देखिए सबसे लंबे समय तक जो है राष्ट्रकूट चला था। राष्ट्रकूट कितने वर्षों तक चला था? लगभग 300 साल सबसे लंबे समय तक चला राष्ट्रकूट, याद रखना है, सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार है, भारत में मोहम्मद गौरी को पहली बार किस शासक ने पराजित किया? मोहम्मद गौरी को पहली बार किस शासक ने पराजित किया? भीम द्वितीय ने। भीम द्वितीय ने जो है पहली बार पराजित किया था। भारत में प्रथम विद्युत तार सेवा कहाँ से कहाँ तक शुरू की गई? विद्युत तार सेवा कोलकाता से आगरा, कोलकाता से आगरा प्रारंभ की गई, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लिखित गीत जन गण मन सर्वप्रथम जनवरी 1912 में किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो देखिए जनवरी 1912 में भारत भाग्य विधाता के नाम से प्रचलित हुआ था, भारत भाग्य विधाता, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, सत्यशोधक समाज के संस्थापक कौन थे? तो देखिए सत्यशोधक समाज के जो संस्थापक थे ज्योतिबा फुले। ज्योतिबा फुले थे, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की मांग को स्वीकार कर लिया गया? तो देखिए ये कौन सा अधिवेशन था? तो ये था 1916 के लखनऊ अधिवेशन में, ठीक है। 1916 के लखनऊ अधिवेशन में जो है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की मांग को जो है स्वीकार कर लिया गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करें तो देखिए इसकी स्थापना एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, इनका शॉर्ट फॉर्म में आप लोगों ने नाम सुना होगा ए ओ ह्यूम, ठीक है। तो इनका पूरा नाम क्या है? एलन ऑक्टेवियन ह्यूम नामक एक अवकाश प्राप्त ब्रिटिश अधिकारी ने भारतीय नेताओं के सहयोग से 28 दिसंबर सन 1885 को मुंबई में मुंबई में जो है इसकी स्थापना की। मुंबई में आयोजित कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? याद रखना है व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया था, ठीक है, व्योमेश चंद्र बनर्जी। और इस अधिवेशन में मात्र बहत्तर प्रतिनिधियों ने जो है भाग लिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मृच्छकटिकम की विषय वस्तु क्या है? मृच्छकटिकम की विषय वस्तु एक धनी व्यापारी और एक गणिका की पुत्री की प्रेम गाथा है, ठीक है। मृच्छकटिकम की विषय वस्तु क्या है? एक धनी व्यापारी और एक मृच एक गणिका के पुत्री की प्रेम गाथा है, याद रखना है। ऑप्शन हो जाएगा ये। जालियांवाला बाग हत्याकांड जांच के लिए कांग्रेस की जांच समिति में कौन शामिल नहीं थे? तो इसमें कौन शामिल नहीं थे कांग्रेस की जांच समिति में? तो लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जो थे ये शामिल नहीं थे, ठीक है। बाकी तीनों मदन मोहन मालवीय, मोतीलाल नेहरू और गांधी जी तीनों यहाँ पर शामिल थे। जालियांवाला बाग मतलब हत्याकांड जांच के लिए जो हंटर आयोग का गठन किया गया था, हंटर आयोग। और सरकारी और जालियांवाला बाग में गोलियां चलाने का आदेश किसने दिया था? जनरल डायर ने दिया था। और इसमें सरकारी रिपोर्ट के अनुसार तीन सौ उनासी व्यक्ति मारे गए थे, जबकि प्रत्यक्षदर्शी के अनुसार जो है एक हज़ार व्यक्ति मतलब मारे गए थे, एक हज़ार से भी ज़्यादा व्यक्ति मारे गए थे, ठीक है। और जालियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल सन उन्नीस सौ उन्नीस को, याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के चाय के व्यापारिक एकाधिकार को किस एक्ट में समाप्त किया गया? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के चाय के व्यापारिक एकाधिकार को कब समा, मतलब किस एक्ट के में समाप्त किया गया? तो ये 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा, याद रखना 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा जो है समाप्त किया गया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भारत की रक्षा के लिए किस देश के सैनिकों को ब्रिटिश सरकार भारत ले आई, लेकर आई? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका के सैनिकों को, ठीक है, ब्रिटिश सरकार जो थी ये भारत लेकर आई द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, याद रखना है, भारत की रक्षा के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका के सैनिकों को लाया गया था। तो याद रखना है, ऑप्शन ए हो जाएगा।
विदेशी वस्त्रों विदेशी वस्त्रों की एवं शराब की दुकानों के सामने धरना बिहार में किस आंदोलन के दौरान दिया गया? विदेशी वस्त्रों विदेशी वस्त्रों की एवं शराब की दुकानों के सामने धरना बिहार के किस आंदोलन के दौरान दिया गया? तो ये दिया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान। ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आज के उग्रवादी आज के उग्रवादी कल के उदारवादी बन जाएंगे, ठीक उसी प्रकार जैसे आज के उदारवादी कल के उग्रवादी थे। यह कथन किसका है? तो देखिए यह कथन जो है बाल गंगाधर तिलक का है। ठीक है, एक बार और रिपीट करता हूँ, आज के उग्रवादी कल के उदारवादी बन जाएंगे, ठीक उसी प्रकार जैसे आज के उग्रवादी कल के आज के उदारवादी कल के उग्रवादी थे। यह कथन किसका है? बाल गंगाधर तिलक का है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सावरकर ने अठारह सत्तावन का स्वतंत्रता संघर्ष नामक पुस्तक की रचना कहाँ की थी? तो देखिए सावरकर ने ये किया था ब्रिटेन में। ठीक है, सावरकर ने अठारह सत्तावन का स्वतंत्रता संघर्ष नामक पुस्तक की रचना ब्रिटेन में किया। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के दौरान स्थापित शैक्षणिक संस्थान और संबंधित स्थान के असंगत जोड़े का चयन करें। तो देखिए यहाँ पर पहला जामिया मि, मिलिया इस्लामिया दिल्ली में ये नहीं है। ठीक है, बाकी ये तीनों करेक्ट है। बिहार ज्ञानपीठ पटना में, काशी बिहार विद्यापीठ पटना में, काशी विद्यापीठ वाराणसी में और गुजरात विद्यापीठ अहमदाबाद में। तीनों यहाँ पर जो है ये सुमेलित है और पहला जो है सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री एटली घोषणा के अनुसार भारतीयों को कब तक सत्ता सौंपनी थी? ब्रिटेन के प्रधानमंत्री एटली घोषणा के अनुसार भारतीयों को कब तक सत्ता सौंपनी थी? तीस जून सन उन्नीस सौ अड़तालीस तक। तीस जून सन उन्नीस सौ अड़तालीस तक सौंपनी थी, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार राज्य का गठन कब हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड ये क्वेश्चन है, याद रखना है आपको। बिहार राज्य का गठन कब हुआ था? बाईस मार्च सन उन्नीस सौ बारह को। दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य के एक, एक आँख का वजन कितना होता है? मनुष्य का एक आँख का वजन, एक आँख का वजन कितना होता है? आठ ग्राम होता है, आठ ग्राम।
ठीक है, आठ ग्राम होता है, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग किस दिन अस्तित्व में आया? नीति आयोग, देखिए नीति आयोग जो है इस, ये इसका पूर्व नाम क्या था? योजन, योजना आयोग था। ठीक है, योजना आयोग का नाम बदलकर क्या किया गया? नीति आयोग। एक जनवरी 2015 को अस्तित्व में आया। ठीक है, डी हो जाएगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा छत्तीसवां संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया। अगला क्वेश्चन है, लोक अदालतों की स्थापना पहली बार कहाँ, मतलब किस में हुई? तो पहली बार लोक अदालतों की स्थापना जो है गुजरात में। ठीक है, कहाँ पर हुई? गुजरात में हुई, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा संसद के अनुमोदन के बिना कितने समय तक लागू रह सकती है? तो देखिए राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा संसद के अनुमोदन के बिना जो है एक महीने तक, ठीक है, एक महीने तक लागू रह सकती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संघ की कार्यपालिका शक्ति कहाँ निहित होती है? तो देखिए संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, राष्ट्रपति सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या कौन तय कर सकता है? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति तय कर सकते हैं विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या। ठीक है, एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के तहत ला, सोलह के तहत लागू वस्तु एवं सेवा कर आने के पश्चात किस अनुच्छेद को समाप्त कर दिया गया? एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के तहत लागू वस्तु और सेवा कर आने के पश्चात किस अनुच्छेद को समाप्त कर दिया गया है? तो अनुच्छेद दो सौ अड़सठ ए को समाप्त किया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत किसने दिया था? उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत Hugo de Vries, Hugo de Vries ने दिया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, आर्कियोप्टेरिक्स किसका संयोजक है? आर्कियोप्टेरिक्स किस, किनका संयोजक है? तो देखिए सरीसृप, सरीसृपों व पक्षियों का संयोजक है। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असत्य कथन की पहचान करें। असत्य कथन की पहचान करना है। देखिए पहला दिया गया है, पारिस्थितिकी तंत्र में हरे पौधे उत्पादक का कार्य करते हैं, तो ये करेक्ट है।
लोमड़ी एक द्वितीय उपभोक्ता का उदाहरण है, ये भी करेक्ट है। वायरस एक अपघटक है, वायरस एक अपघटक है, ये गलत है। सर्वप्रथम टांसले ने पारितंत्र शब्द का प्रयोग किया, तो देखिए ये, ये भी करेक्ट है। तो यहाँ पर गलत कथन पूछा गया है, असत्य कथन, ठीक है, तो सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वायरस के विकास के लिए किसकी आवश्यकता होती है? वायरस के विकास के लिए किसकी आवश्यकता होती है? जीवित कोशिकाएं, जीवित कोशिकाएं की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है, जब गेंद जमीन पर उछाली जाती है तब अचानक क्या परिवर्तन, क्या परिवर्तित होता है? तो देखिए करेक्ट आंसर बी हो जाएगा इसका संवेग। जब गेंद जमीन पर उछाली जाती है तब अचानक इसका संवेग जो है परिवर्तित होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वैरिसेला जोस्टर विषाणु से कौन सा रोग होता है? वैरिसेला जोस्टर विषाणु से कौन सा रोग होता है? चेचक होता है, चेचक बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दरियाई घोड़ा को निम्नलिखित में से किस वर्ग के अंतर्गत वर्गीकृत किया गया है? दरियाई घोड़ा को मत्स्य के अंतर्गत जो है वर्गीकृत किया गया है। मछली, मछली के अंतर्गत जो है दरियाई घोड़ा आते हैं, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, मानव नेत्र में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? मानव नेत्र में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना पर बनता है, रेटिना पर। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि फेफड़ों के बीच विद्यमान रहती है? फेफड़ों के बीच बाल्ब ग्रंथि यानी थाइमस जो है ये फेफड़ों के बीच जो है विद्यमान रहती है। अगला क्वेश्चन है, अचार मुरब्बे में जीवाणु का संक्रमण होते ही जीवाणु क्यों मर जाते हैं? अचार एवं मुरब्बे में जीवाणु का संक्रमण होते ही जीवाणु क्यों मर जाते हैं? तो ये जीव द्रव्य संकुचन के कारण, जीव द्रव्य संकुचन के कारण जो है जीवाणु का संक्रमण होते हैं, जीवाणु मर जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, वृक्क यानी किडनी प्रतिदिन लगभग कितने लीटर रक्त का शुद्धिकरण करता है? किडनी कितने लीटर रक्त का जो है शुद्धिकरण करता है प्रतिदिन? प्रतिदिन जो है ये 180 लीटर, 180 लीटर रक्त का जो है शुद्धिकरण करता है, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? कॉकरोच में पाया जाता है, कॉकरोच ऑप्शन ए हो जाएगा। विद्युत बल्ब में क्या उल्लेखित किया जाता है? विद्युत बल्ब में क्या उल्लेखित किया जाता है? शक्ति और वोल्टेज, शक्ति और वोल्टेज जो है उल्लेखित किया जाता है, बी हो जाएगा।
सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? सोडियम क्लोराइड में क्या होता है? तो देखिए इसमें जो है वैद्युत संयोजी बंधन, वैद्युत संयोजी बंधन जो है इसमें सोडियम क्लोराइड में होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रण गहनों की धुलाई, गहनों की धुलाई यानी सफाई हेतु प्रयुक्त होता है? एक्वा रेजिया, ठीक है, एक्वा रेजिया प्रयुक्त होता है, सी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किया था, तो ये आप सभी के लिए होमवर्क क्वेश्चन रखते हैं। रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? रदरफोर्ड, मैडम क्यूरी, बैकुरल या फिर बोर। दोस्तों यदि आपको इसका आंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अपना स्कोर भी कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें, ठीक है, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जो आपको टाइम टू टाइम मिल सके। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर से ऑन कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।